हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टू एक्स्प्रोइंग फिंग से राउंड दोस्तों आज है बाली हमारा छठवा दिन और आज हम लोग कर रहे हैं अपने होटल से चेक आउट और हम लोग जा रहे हैं मलेशिया तो आज हमने कुछ जादा खास नहीं किया जस्ट सुबह मैं शैलून के फिर हम निकल जाएंगे यहां से एरपोर्ट के लिए फिर वहां से छे बजे फ्लाइट है उसके वार फिर पहुंच जाएंगे मलेशिया तो आज के दिन में वैसा कुछ खास हम लोग घूमने नहीं जा रहे हैं जस्ट यहीं हेर कट किया था आप ज़रूर बताएं अगर कैसा लगा को निएक अप्लिगों को मेरा है कर ओके फ्रैंड्स तो इदे आप मिलती हूं मैं आप से एरपोर्ट पर दोस्तों रास्ते में हम लोग अभी एरपोर्ट जा रहे थे रास्ते में हम लोग अपना ब्रंच करने के लिए यहां पर रुके हैं कुईंस अफ इंडिया कल भी हम लोग कुईंस आफ इंडिया में जायते हैं वह डिफरेंट राउस था और यह दिखिए गड़ेश जी की बहुत संदल पतिमा यहां पर तो हम यहां पर आये अपना ब्रं के एरपोर्ट के लिए अब तो दोस्तों देखिए छोला भटूरा आ गया है हम लोग का और सब लोग खा रहे हैं है है अब है तो बाबू बहुत टेस्टी है चोला भटूरा आज हम लोग सुबा सालून गयते हुआ हम लोगों ने हैर कट कर वाया था अगर आप भी बाली जाते हैं तो सेलून तेख बढ़ जाईए मसाज कराईए फुल बॉर्डी मसाज कराईए ओके फ्रैंट्स अब मिलते हैं एरपोर्ट पे और मैं इंज्वाए करती हूं अपने छोला भटूरा दोस्तों लोग पहुच गया है एरपोर्ट यह बाली का इंटरनेशनल एरपोर्ट और अब हम लोग अंदर जारें हैं ग्रह प्रवेस एरपोर्ट में ग्रह प्रवेस हो रहा है हम लोग हो गया है दोस्ता हम लोग एरपोर्ट पहुच चुके हैं और हम लोग को हमारी जो यह कैब हमें यहांको द्वाप कर चुकी है सामान निकाला जा रहा है यह बाली का इंटरनेशनल एरपोर्ट यहां का व्यूंद देखिए दोस्तों अब हम लोग पिंटू यानि गेट नंबर वन वी पर आ चुके हैं और यहां से हम हमें जाना है अपनी फ्लाइट में बैठना है मलेशिया के लिए और फिर वो फ्लाइट कुरा लामपूर मलेशिया में हमें पहुचा देगी तो दोस्तों अब हमारा बाली का सफर यहीं पर खतम होता है और हम पहुच जाएंगे मलेशिया अपने घर फिर से तो यह गेट नमबर वन तो दोस्तों हम लोग जा रहें अपने फ्लाइट में बैठने और इस तरह से हम तहते हैं वाई वाली को वाली में हम लोगों ने बहुत ही अच्छा समय बिताया बहुत ही उंजाइट किया और आई होप आप लोगों वही बाली का जो व्लॉग है व और दोस्तों हम जा रहे हैं बैठने फ्लाइट में लगी हुई है प्लीज सुप्स्क्राइब यहां से की दिख रही है उपकशन गजाब नहीं